असलाम उलेकुम फ्रेंज और वेलकम बाक टो कुक विद राइनीस किचिन आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ एक बहुत ही अमेजिंग राइस विद सोया चंग्स बनाने की रेसिपी और क्योंकि सेर्दियों में बहुत जादा पसंद आते हैं सबको ही गर्म गर्म राइस और इसे इंजॉय करना तो आप भी इसे जरूर ट्राइ कीचेगा और अपने व्यूज मेरे साथ शेयर कीचेगा तो आप देख सकते हैं बिलकुल खिले खिले से चामल और बेहदसान तरीके से आज में बनाने वाली हूँ कोई जंजट नहीं चली देखते हैं किस तरह से मैंने से बनाया है सबसे पहले मैंने एक प्रेशे कूकर में ऑईल हीट किया और इसमें अनियन और ग्रीन चिली इस इन दोनों को डाल कर फ्राइ करने के लिए छोड़ दिया है इसके साथ में ही मैंने से चक्यारॉट कर दी आपके पास जो भी सबजी आवलेबल हूँ आप इसमें एड़ कर सकते हैं और इसकी बाद में कुछ पाॉड़र मसाले आट करूंगी जिसमें मैंने वान टी स्बून थर्मरेक पाॉडर आट कर दिया है और इसे एक बार इस तरह से स्टोर कर दिया है फिर इसके बाद मैं इसमें आड़ करूंगी यह पताटोस बहुत अच्छा टेस्ट आता है इसमें पताटोस का अगर आप पसंद करते हैं तो जरूर आड़ करें और बस इन सबी चीज़ों को हलका सा फ्राय हो जाने देंगे इसके साथ में ही अगर आप तोमाटोस वगएरा इसमें आड़ करना चाहें तो वो भी डाल सकते हैं यहां पर मैंने इसमें आड़ किया है यही टोमाटोस रेचिली और गार्लिक का पेस्ट अगरीबन तीन टीस्पून मैंने इसमें यह एड़ कर दिया है प्रवाइड कर दोंगी और इसके बाद मैंने इसमें यह एड़ कर दिया है अपने टीस के अगॉरिंग का मिया ज़्याद रख सकते हैं पर इसके बाद ऊपर से भी मैंने इसमें कुछ यह चॉप्ट टोमाटोस आड़ कर दिया हैं अगर पसंद करते हैं तो ज़रूर आट करें नहीं तो स्किप भी कर सकते हैं अच्छा इसके बाद यहां पर मैंने इसमें सोय चंग साट कर दिये हैं जिसे मैंने अच्छे से बोईलिंग वोटर में सोप करके वाश कर लिया था और क्योंकि स्वेचंग में थोड़ी सी डर्ट वगेरा रहती है तो आपने से बहुत अच्छे से वाश कर लेना है यूज़ करने से पहले otherwise कभी कभी हो जाता है पूरे राइस खराब हो जाते हैं इसके वज़े से तो बस अब इसमें जितना भी पानी उसे आपने कर देना स्क्वीज और इसके बाद इसमें डाल दें अच्छा इन सारी चीजों को आप कर देना है बहुत अच्छे से मिक्स और इसके बाद मैं इस प्याद करूंगी तो यहाँ पर मैं नॉर्मल घर वाले चामल का इसके बाद जाए हुए छाए हुए अगर आप चाहे हैं तो आप इसमें बासमती राइस का भी यूज कर सकते हैं जिसके साथ हम बिर्यानी बनाते हैं और यहाँ पर मैंने अल्रेड ही जोग यूज पर बस आपने इस इसमें ही डालना है जिससे हमारी राइस अच्छे से कुक हो जाएं तो जहां तक कि हमारी राइस का लेवल था बस वही तक कि मैंने इस पानी आट किया है और क्योंकि हम रेशे कुकर में बना रहे हैं तो बहुत सादा पानी की जरूरत नहीं है बस यहां पर आप सौल्ट को चेक कर ल पर आपने लेना है इसके हाई फ्लीम पर पकाएंगे और इसकी बात फ्लीम को लो करके एक विजल आने तक कि कुक करेंगे और इसकी बाद यह राइस हमारे बिलकुल रही है जब प्ररेशर बहुत अच्छे से लूज हो जाए इसका फिर आप इसे उपन करें और एंज़ाय करें तो देख सकते हैं अभी बहुत गर्म है आपको हल्की चिपके हुए दिखे हैं लेकिन जैसे जैसे ठंड होंगे बहुत अच्छे से खुलेवे चामल हैं बिल्कुल परफेक्ट और कैसी लगी यह रेसिपी जरूर बताएगा त्राय करिएगा और अपनी व्यूस मेरे के साथ तिल देन लाह फिस टेकर बाइस यौल वेरी सुन मैं नेक्स वीडियो